Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज है संडे, आज हम करेंगे फ्रेंड्स Weekly Current Affairs। तो लास्ट वीक के हमने जो भी इंपॉर्टेंट current affairs को कवर किया है उसे आज हम रिवाइज करेंगे। तो फ्रेंड्स ये रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट video है और अगर किसी वजह से आपका कोई भी दिन का current affairs मिस हो गया है तो इस video को आप लोग ज़रूर पढ़ें। फ्रेंड्स इसका जो pdf है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए साथ साथ में शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट current affairs। और लास्ट में फ्रेंड्स आप लोग मुझे स्कोर ज़रूर बताइएगा कि इससे देखिए आपको खुद ही अपने अंदर इम्प्रूवमेंट करने का मौका मिल रहा है, तो अच्छे से अपना स्कोर ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करें। तो पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। ISRO Space Application Centre has sign an MOU with dash on data sharing and cooperation. तो इसरो का जो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है उसने एक ऐप, एक एमओयू साइन किया है और वो एमओयू किसके साथ साइन किया गया है? सही आंसर है फ्रेंड्स इंडियन नेवी के साथ ये एमओयू साइन किया गया। किस चीज़ को लेकर है ये? डेटा शेयरिंग यानी डेटा साझाकरण और उसके सहयोग को लेकर ये एमओयू साइन किया गया है। इस एग्रीमेंट के तहत जो साइंटिफिक एडवांसमेंट है एसएसी यानी स्पेस एप्लीकेशन सेंटर का, उसको क्या किया जाएगा? सिंक्रोनाइज्ड किया जाएगा into the Indian Navy's efforts to protect the country's maritime interest. यानी कि जो एप्लीकेशन सेंटर है ये देश के मैरीटाइम इंटरेस्ट की रक्षा करने के लिए नौसेना के जो भी प्रयास होते हैं उसमें इसको शामिल किया जाएगा। इसरो के प्रेजेंट टाइम में जो चेयरमैन है उनका नाम है एस सोमनाथ। अगला क्वेश्चन देखिए, who has launched IFFCO nano urea spraying scheme, यानी नैनो यूरिया जो इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना है इस तकनीक को या इस योजना को किसने शुरू किया है? राइट आंसर है फ्रेंड्स गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल जी ने इस योजना को शुरू किया है। अब इसकी वजह से क्या होगा देखिए कि जो फील्ड्स है, फील्ड में नैनो यूरिया का जो छिड़काव है वो ड्रोन टेक्नोलॉजी की मदद से किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, on which river will the world largest floating solar power plant be built? तो विश्व का जो सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र है ये किस नदी पर बनाया जाएगा? सही आंसर है फ्रेंड नर्मदा रिवर पर जो है इसको बनाया जाएगा और ये सबसे बड़ा largest float, floating solar power plant होगा। अब एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, नर्मदा रिवर तो हमें चलिए ध्यान हो गया, लेकिन अगर स्टेट पूछे तो कौन सा रहेगा? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट में नर्मदा रिवर पे जो ओंकारेश्वर डैम है उस पर ये सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट जो है वो लगाया जा रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has started Panch Panchamrit Yojana to promote sugar cane cultivation using new technology. तो देखिए नई नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करके जो गन्ने की खेती है उसको बढ़ावा देने के लिए पंचामृत योजना को शुरू किसने किया है? तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश की सरकार ने इस योजना को शुरू किया है। तो उत्तर प्रदेश की जो सरकार है वो यहाँ पे फार्मर्स को पाँच मेथड्स के बारे में एक्सप्लेन करेगी, जिससे फार्मर्स जो है शुगर केन का ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे। अब देखिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा इनकम भी फार्मर्स को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which will become the first state in India to develop one Sanskrit Gram in every district to promote Sanskrit language. तो संस्कृत लैंग्वेज को बढ़ावा देने के लिए हर एक ज़िले में संस्कृत ग्राम विकसित करने वाला जो पहला राज्य बनेगा वो कौन सा है फ्रेंड्स? उत्तराखंड है। तो उत्तराखंड के तेरह डिस्ट्रिक्ट में इसको शुरू किया जाएगा और हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक ऐसा विलेज होगा जहाँ के लोग जो है संस्कृत लैंग्वेज में ही बातचीत किया करेंगे। अब देखो संस्कृत लैंग्वेज सीखने के लिए उनको ज़रूरत क्या है, उनको ट्रेनिंग भी दी जाएगी, तो एक्सपर्ट्स के द्वारा जो है उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। उत्तराखंड की बात करते हैं तो 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड की एस्टेब्लिशमेंट हुई है। कैपिटल है देहरादून और गैरसैंण। चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, गवर्नर हैं गुरमीत सिंह, चीफ जस्टिस हैं विपिन सांगी। लोकसभा सीटें हैं पाँच, राज्यसभा सीटें हैं तीन और असेंबली सीट्स हैं यहाँ पे सेवेंटी वन। अगला क्वेश्चन है friends, who was elected the fourteenth vice president of India? Important question है। तो हाल ही में जगदीप धनखड़ जी को भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति के लिए चुना गया है। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा इन्होंने किसे सक्सीड किया है, एम वेंकैया नायडू जी को सक्सीड किया है और 11 अगस्त को इन्होंने शपथ ली थी अपने पद की। Who has been appointed as a managing director and chief executive officer of Unity Small Finance Bank? Correct answer है इंद्रजीत कमोत्रा। ये यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर बनी हैं। Which become, which bank has become India's first bank to list its payment gateway platform on the TIN 2.0 platform of the Income Tax Department? तो ऐसा करने वाला जो पहला बैंक बन गया है वो है फ्रेंड्स फेडरल बैंक। तो जो, अ, टिन 2.0 प्लेटफॉर्म है उस पर अपने पेमेंट गेटवे प्लेटफॉर्म को लिस्ट करने वाला जो पहला बैंक बना है वो है फेडरल बैंक, जिसकी शुरुआत हुई थी 1931 में। हेडक्वार्टर है इसका एलुवा केरला में। सीईओ का नाम है श्याम श्रीनिवासन।
In which state or UT Indian Army has organised the first ever Mashal women's cricket league? तो इसका जो आयोजन है पहली बार ही देखिए किया गया है और जम्मू कश्मीर में जो है वो इसका आयोजन किया गया। इसमें देखिए आप बस सिंपली देखो, इसमें से हमें इतना ही ध्यान रखना है क्वेश्चन से। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। Who has become the first Indian athlete to win two medals at the World Under 20 Athletics Championship 2022? तो इसमें इन्होंने कितने मेडल जीते? दो। और दो मेडल जीतने वाली ये पहली एथलीट बनी है। इनका क्या नाम है? आंसर है फ्रेंड्स रूपल चौधरी। ध्यान रखेंगे इन्होंने कितने मेडल जीते हैं? दो। एक तो four into four hundred metre की जो रिले रेस होती है उसमें इन्होंने जीता सिल्वर मेडल, और वुमेंस की 400 मीटर की जो रेस है उसमें इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। तो ध्यान रखिएगा कौन-कौन से मेडल इनके द्वारा जीते गए। अगला क्वेश्चन है friends, who has become the first batter of Bangladesh to score 8000 runs in the ODI during the first ODI being played against Zimbabwe in Harare? तो पहले वनडे के दौरान इन, जो है वो अभी जिम्बाब्वे के खिलाफ जो पहला वनडे हुआ उसी के दौरान वनडे मैचेस में 8000 रन बनाने वाले ये पहले बांग्लादेशी बैटर हैं और इनका नाम है Tamim Iqbal. Which country lifted the SAFF Under 20 Football Championship Trophy? तो अंडर 20 चैम्पियनशिप जो ट्रॉफी है ये किस देश ने जीती है? आंसर है इंडिया ने इसे जीता है। इंडिया ने फाइनल में डिफीट किया बांग्लादेश को। अच्छा, इसका वेन्यू ध्यान रखिएगा, ये हुआ कलिंग स्टेडियम भुवनेश्वर उड़ीसा में, और इंडिया का ये लगातार दूसरी बार लग-, इंडिया ने इस चैंपियनशिप को जीता है। Which medal did Indian wrestlers Bajrang Punia, Sakshi Malik and Deepak Punia win in the Birmingham Commonwealth Games? तो इन तीनों ने ही फ्रेंड्स कौन सा मेडल जीता है? सही आंसर है गोल्ड मेडल। तो अलग-अलग भी पूछ सकते हैं आप लोगों से, ऐसे एक साथ भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखेंगे। आपको ये कैटेगरी ध्यान रखनी है, जैसे बजरंग पूनिया ने मेंस की 65 केजी कैटेगरी में जीता, साक्षी मलिक ने गोल्ड जीता है फ्री स्टाइल वुमेंस की 62 केजी कैटेगरी, और हरियाणा के दीपक पुनिया ने 86 केजी कैटेगरी और फ्री स्टाइल रेसलिंग में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट है friend, Gustavo Petro was sworn in as a president of which country? तो फ्रेंड्स ये हाल ही में किस देश के, अ, प्रेसिडेंट पद के लिए इन्होंने शपथ ली है? तो आंसर हो जाएगा कोलंबिया के। कोलंबिया जो है साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है, इसकी कैपिटल है बोगोता और करेंसी है Colombian peso. Who has chaired the seventh meeting of the NITI Aayog governing council, जो कि कहाँ पे हुई? न्यू दिल्ली में। तो इसके सातवें बैठक की जो अध्यक्षता करी है वो करी है friends prime minister Narendra Modi ji ने।
इस मीटिंग में तीन के एजेंडा के ऊपर डिस्कशन किया गया, जिसमें है crop diversification, implementation of national education policy और तीसरा जो एजेंडा है वो है अर्बन गवर्नेंस। तो इन तीन एजेंडा में, इन तीन एजेंडा के बारे में काफ़ी ज़्यादा चर्चा हुई इस बैठक में। नेक्स्ट है for the first time in India the government of which state जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया नेथुन्ना बीमा स्कीम। इस स्कीम को इंट्रोड्यूस किया है फ्रेंड्स तेलंगाना की सरकार ने और इसे तेलंगाना के जो हैंडलूम मिनिस्टर हैं के टी रामाराव, इन्होंने इसे लॉन्च किया है। इसमें जो वीवर्स हैं यानी जो बुनकर्स हैं उनको बेनिफिट मिलेगा। एक तरीके की ये इंश्योरेंस कवरेज स्कीम है। अगर उनकी नेचुरल या एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है मान लीजिए, तो पाँच लाख रुपए डिपॉजिट कर दिए जाएंगे जो भी नॉमिनी होगा उनके अकाउंट का विद इन टेन डेज़। तो इससे क्या होगा, उनकी फैमिली या जो भी हैं उनको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। अगला है which state is going to implement hundred percent N E P in higher education from next academic year. अगले एकेडमिक ईयर से उच्च शिक्षा में सौ प्रतिशत राष्ट्रीय शिक्षा नीति कौन सा स्टेट लागू करने जा रहा है? तो ये लागू कौन सा स्टेट करना चाह रहा है? Goa is the right answer. और इसकी अनाउंसमेंट गोवा के चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जी के द्वारा की गई। अच्छा, सबसे पहला स्टेट कौन सा था जिसने इम्प्लीमेंट किया था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को? तो ये ध्यान रखिएगा, वो है कौन सा? कर्नाटका। नेक्स्ट है who has been elected as a deputy president of FIDE. तो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? सही आंसर है विश्वनाथन आनंद जी को चुना गया। Who has been appointed as a first woman director general of Council of Scientific and Industrial Research. तो इसकी ये पहली वुमेन डायरेक्टर जनरल बनी है। इनका नाम है फ्रेंड्स नल्लथाम्बी कलाई सेल्वी। ये फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर जनरल बनी है सी एस आई आर की। सी एस आई आर की स्थापना हुई थी 1942 में और इसके प्रेसिडेंट है Narendra Modi ji. Which Indian has been conferred with the Knight of the Order of the Merit Chevalier Award by the French government? तो ये जो अवार्ड है ना, ये कौन देता है? फ्रांस की गवर्नमेंट। और ये अवार्ड अभी दिया गया है किसे? कनन सुंदरम जी को। ध्यान रखेंगे इनको ये जो अवार्ड मिला है फ्रांस और इंडिया के बीच में जो प्रकाशन है, आपके लिए जो पब्लिशिंग है, उसी पब्लिशिंग में सहयोग में उनका काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा, जिसके लिए उनको ये अवार्ड दिया गया। Who has been honoured with Ladakh's highest civilian honour D P A L R N G A M Dastan 2022? तो ह्यूमैनिटी के लिए इन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया है, जिसके लिए उनको ये प्राइज़ मिला। और ये किसे मिला है? दलाई लामा जी को ये अवार्ड मिला है।
नेक्स्ट है Pranav became India's dash grand master in August 2022। तो हाल ही में जो प्रणव हैं ये सेवेंटी फिफ्थ ग्रैंड मास्टर बनी है। क्वेश्चन उल्टा भी बन सकता था कि seventy six grand, seventy fifth grand master कौन बने, तो वो बनी है प्रणव। तो ध्यान रखेंगे आंसर है सेवेंटी फिफ्थ। इससे पहले सेवेंटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर कौन है? राहुल श्रीवास्तव। सेवेंटी थर्ड नंबर के ग्रैंड मास्टर हैं भरत सुब्रमण्यम और जो सबसे पहले ग्रैंड मास्टर बने वो विश्वनाथन आनंद बने। ये ध्यान रखिएगा, पहले नंबर पे भी हमें एग्जाम में पूछ सकती हैं। अगला है पीवी सिंधु ने किस देश की मिशेल ली को डिफीट किया और कॉमनवेल्थ गेम्स में वुमेन सिंगल में इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? ध्यान रखेंगे गोल्ड मेडल। इन्होंने जो हराया था वो कनाडा की मिशेल ली को हराकर ये स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है। पीवी सिंधु ने इससे पहले देखिए सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल जीता हुआ है, लेकिन गोल्ड उनका कॉमनवेल्थ में ये पहला है। 2018 के जो कॉमनवेल्थ हुए थे उसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। 2014 का जो एडिशन था उसमें इन्होंने जीता ब्रॉन्ज मेडल और अब की बार इन्होंने जीता है gold medal. Who has become the first Indian to win a gold medal in the men's triple jump? तो पुरुषों के ट्रिपल जंप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? सही आंसर है फ्रेंड्स एल्डोस पॉल। अगला क्वेश्चन है the third edition of India and dash joint special forces exercise Vajra Prahar was held. तो वज्र प्रहार जो एक्सरसाइज है ये होती है इंडिया और यूएसए के बीच में ये होती है। इसका आयोजन हुआ हिमाचल प्रदेश के बकलौ में। इस बार जो इसका एडिशन होगा, सॉरी इस बार तो थर्टीन्थ एडिशन था, लेकिन जो लास्ट एडिशन हुआ था ट्वेल्थ वो हुआ था वॉशिंगटन में। कब? अक्टूबर 2021 में। The Drone Federation of India has partnered with dash to launch the Him Dronathon programme. तो हिम ड्रोनेथॉन प्रोग्राम को शुरू करने के लिए ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया के साथ मिलकर पार्टनरशिप करी है किसने? इंडियन आर्मी ने। इसका मेन उद्देश्य है देखिए जो आपके फ्रंट लाइन ट्रूप्स हैं उन सभी की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना और एक तरीके से एक ऐसा ड्रोन इकोसिस्टम को डेवलप करना। Which company has launched an online project जिसका नाम है इंडिया की उड़ान। ये जो प्रोजेक्ट, ये जो प्रोजेक्ट है इसे सेलिब्रेट किया जा रहा इंडिया का जो seventy fifth year journey of independence हो गई, उसी उपलक्ष्य में इंडिया की उड़ान जो योजना है इसे गूगल ने जो है वो स्टार्ट किया है। गूगल जो कि एक अमेरिकन मल्टीनेशनल कंपनी है, इसके सीईओ हैं सुंदर पिचाई और इसकी स्थापना हुई थी 1998 में। इसके, इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएस में। In which city the twelfth edition of Def Expo will be held between October 18 to 22? तो अक्टूबर के टाइम पे जो बारहवां एडिशन होगा डेफ एक्सपो का, इसका आयोजन किया जाएगा फ्रेंड्स कहाँ पे? ध्यान रखेंगे गांधीनगर में। इसकी थीम जो रखी गई है वो क्या है? Path to pride.
अगला क्वेश्चन है, Unnati home loans is related to which bank which was launched specially for middle and low income people. तो जो उन्नति होम लोन्स है ये रिलेटेड है फ्रेंड्स पंजाब नेशनल बैंक, यानी पंजाब नेशनल बैंक ने इसे शुरू किया है। पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुई 1894 में। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके सीईओ कौन है? Atul Kumar Goyal. Who has been appointed as a Chief Financial Officer of Power Grid Corporation of India Limited? तो इसके जो मुख्य वित्तीय अधिकारी बने हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? आंसर हो जाएगा प्रमोद कुमार। 2022 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए उसकी मेडल टैली में इंडिया की रैंक क्या रही है? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा इस बार इंडिया की जो रैंक है यानी इंडिया मेडल टैली में फोर्थ प्लेस पे रहा। ये लिस्ट आपको ध्यान रखनी है जिसमें से आपको ऑस्ट्रेलिया का ध्यान रखना है और इंडिया का ध्यान रखना है। ऑस्ट्रेलिया पहले नंबर पे रहा सबसे ज़्यादा मेडल्स के साथ 178। इंडिया ने टोटल मेडल्स जीते 61 जिसमें है 22 गोल्ड, 16 सिल्वर मेडल और 23 जो हैं वो जीते हैं ब्रॉन्ज मेडल। तो इंडिया के तो आपको अलग-अलग भी ध्यान रखनी है, बाकी ओवरऑल आप लोग ज़रूर ध्यान रखें। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें तो ये तो हमें पता चल गया होस्ट सिटी कौन सी है, बर्मिंघम। मेन वेन्यू था इसका अलेक्जेंडर स्टेडियम। टोटल 72 नेशंस ने पार्टिसिपेट किया था। टोटल एथलीट्स थे 5054। इवेंट्स हुए थे 20 टू 80 जिसमें 20 स्पोर्ट्स थे। इसका मोटो क्या रहा, sports is the beginning of all, और इसका मैस्कॉट क्या था, Perry. Which country will host the 2026 chess olympiad? 2026 में जो चेस ओलंपियाड है इसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? उज्बेकिस्तान। महाराष्ट्र गवर्नर, महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है जिन्होंने इनॉग्रेट किया है भारत रंग महोत्सव? तो देखिए महाराष्ट्र के गवर्नर आई होप सो सभी को ध्यान होगा भगत सिंह कोश्यारी जी हैं और इन्होंने ही रविंद्र नाट्य मंदिर में 22वें नंबर का भारत रंग महोत्सव का उद्घाटन किया है। Who has become the first Indian psychologist to be marked on the Heritage Wall of Fame in the US? तो इस वॉल पर अंकित होने वाले पहले जो भारतीय मनोवैज्ञानिक बने हैं उनका नाम है Ramadhar Singh is the right answer. Which of the following union ministers has launched the onboarding the cooperatives on the government e-marketplace portal? तो जेम पोर्टल पर जितने भी सहकारी समितियां हैं इनकी ऑनबोर्डिंग शुरू किसने की है या इसको लॉन्च किसने किया है? तो आंसर हो जाएगा अमित शाह जी ने इसे लॉन्च किया है। जेम पोर्टल की शुरुआत 9 अगस्त 2016 को हुई और इसके सीईओ हैं Prashant Kumar Singh. Prime Minister Narendra Modi ji dedicated to the nation the second generation ethanol plant. इस एथेनॉल प्लांट को समर्पित किया गया है नेशन को और इसे हरियाणा में जो है वो फ्रेंड्स लगाया गया है। इसमें लगभग 900 करोड़ रुपए की लागत आई है और ये हर एक साल 3 करोड़ लीटर एथेनॉल को जनरेट करेगा।
Nitish Kumar took oath as a Bihar chief minister for dash time. कितनी बार ये बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है? तो ये आठवीं बार जो है वो ये बिहार के चीफ मिनिस्टर बनी हैं। बिहार के एस्टेब्लिशमेंट 22 मार्च 1912 को हुई। कैपिटल है पटना, सीएम तो नीतीश कुमार बने हैं, गवर्नर है फागू चौहान, लोकसभा सीटें हैं 40, राज्यसभा सीटें हैं 16 और असेंबली सीट है 243। नेक्स्ट है which state और UT has launched Parvaz market linkage scheme to improve the economic condition of farmers. इस स्कीम को शुरू किया है फ्रेंड जम्मू कश्मीर की सरकार ने और इसका देखिए मेन पर्पस सिंपली इतना है कि जो फार्मर्स की इकोनॉमिक कंडीशन है उसको उसमें इम्प्रूवमेंट लेके आना। इसके तहत उनको सब्सिडी दी जाएगी जो जैसे मान लीजिए एयर कार्गो की मदद से ऐसे फल ले जाए जाएंगे जो जल्दी ख़राब हो जाते हैं और उसके ऊपर जो चार्ज लगता है, जो फ़ी लगेगी उस पर ट्वेंटी पर ट्वेंटी फाइव परसेंट की सब्सिडी भी दी जाएगी। Which of the following has become the first Indian bank to frame a policy to fund makers of lab grown diamonds? तो इस नीति को तैयार करने वाला जो पहला बैंक बना है फ्रेंड्स वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जिसकी शुरुआत हुई फर्स्ट जुलाई 1955। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में और चेयरपर्सन है इसके दिनेश कुमार खारा। अगला है A I F F men's footballer of the year for the 2021-22 season के लिए किसे चुना गया है? तो यहाँ पे देखिए मेंस की बात हो रही है तो चुना गया है सुनील छेत्री को, जिनका संबंध कौन से स्पोर्ट्स से है ध्यान रखेंगे फुटबॉल से। वहीं अगर इसमें वुमेंस का पूछा जाए तो उनका नाम हो जाएगा मनीषा कल्याण। पहली बार देखिए मनीषा कल्याण को footballer of the year award के लिए चुना गया है। Union Cabinet has approved the signing of a treaty between India and dash with the view to promote the co-production of films. तो इसके लिए जो संधि की गई है वो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई है। ऑस्ट्रेलिया ओशिनिया में सबसे बड़ी कंट्री है, कैपिटल है इसके कैनबरा, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और प्राइम मिनिस्टर हैं एंथनी एल्बनीज। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने लॉन्च किया है एक यूनिक कॉफ़ी टेबल बुक जिसका टाइटल है fish and sea food a collection of 75 gourmet recipes. तो इसे लॉन्च किसने किया है? सही आंसर है परसोत्तम रूपाला जी ने जो है इसे लॉन्च किया है। अब देखो इसका मेन पर्पस यही होगा कि जो फिश है उसका डोमेस्टिक कंजप्शन है, उसकी खपत है, उसको बढ़ावा देना। Till which year the Union Cabinet has approved the continuation of Pradhan Mantri Awas Yojana Urban? तो इस योजना को अब 2024 तक जो है वो जारी रखने की मंजूरी दी गई है।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसरो ने अभी अनवील किया है इंडिया का पहला वर्चुअल स्पेस म्यूजियम। इस स्पेस म्यूजियम का जो नाम रखा गया है वो क्या है? स्पार्क। तो स्पार्क जो है इस म्यूजियम का नाम रखा है। इसरो जो है इंडिया की स्पेस एजेंसी है जिसकी शुरुआत 15 अगस्त 1969 को हुई। हेडक्वार्टर है इसका बेंगलुरु में। प्रेसिडेंट इस टाइम पे हैं एस सोमनाथ। इसरो की जो सन स्टडी मिशन है उसका नाम है आदित्य एल वन। नेक्स्ट है Gaganyaan low altitude escape motor of crew escape system, इसका भी सक्सेसफुली परीक्षण किया गया। कहाँ से? श्रीहरिकोटा स्पेस पोर्ट से इसका परीक्षण किया गया है। नेक्स्ट है कौन से स्टेट ने लॉन्च किया एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है लकी बिल ऐप। इसका मेन पर्पस है देखिए जीएसटी की जो चोरी होती है उसको रोकने के लिए इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। केरल की सरकार ने इसे लॉन्च किया है और इस एप्लीकेशन को नाम दिया है लकी बिल एप्लीकेशन, जिसे केरल के चीफ मिनिस्टर पिनरई विजयन जी के द्वारा 16 अगस्त को लॉन्च कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है which state has launched Mukhyamantri Bal Ashirwad Yojana to provide financial assistance to orphan children. Right answer है मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसमें जो अनाथ बच्चे हैं देखिए उनको वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया। इसके तहत अगर कोई भी student ITI, CLAT, JEE, NEET की भी तैयारी करना चाहते हैं, जो ऐसे ऑर्फन बच्चे हैं वो अगर तैयारी करना चाहते हैं, उनको पाँच हज़ार रुपये गवर्नमेंट की तरफ से आर्थिक मदद भी की जाएगी। Who has appointed as a state brand ambassador of Uttarakhand? सही आंसर है फ्रेंड्स ऋषभ पंत। ये उत्तराखंड राज्य के स्टेट ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। First Khelo India women's hockey league under 16 will be held at the Major Dhyanchand stadium. तो हमें ये भी बताना है फ्रेंड्स कि कौन से शहर में जो है इसका आयोजन किया जाएगा। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कि शिलोंग में जो है इसका आयोजन किया जाएगा। तो देखिए इसका जो आयोजन है ना वो शिलोंग में नहीं न्यू दिल्ली में किया गया और स्टेडियम का नाम क्या है? मेजर ध्यानचंद स्टेडियम। इसमें टोटल 16 टीम्स जो हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी और टोटल 56 जो मैचेस हैं वो यहाँ पर, अ, 300 प्लेयर्स जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, which state is going to host second edition of North East Olympics from thirtieth October 2022। तो इसका जो आयोजन शुरू होगा वो 30 अक्टूबर से शुरू होगा और एडिशन कौन सा रहेगा? ये सेकंड एडिशन रहेगा। और मेज़बानी कौन सा स्टेट करेगा? तो मेघालय जो है वो इसकी मेज़बानी करेगा। अ, इसका जो पहला एडिशन हुआ था इसके बारे में भी ध्यान रखना, ये 2018 में हुआ था और ये हुआ कहाँ पे था? तो मणिपुर में हुआ था।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which player has become the first ever cricketer to play in six six hundred twenty twenty cricket matches. तो 600 टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच खेलने वाले जो पहले क्रिकेटर बने हैं उनका नाम है क्यूरन एड्रिन पोलार्ड और ये पहले क्रिकेटर बने हैं जिन्होंने 600 जो है वो टी ट्वेंटी मैचेस खेल लिए हैं और इनका जो टोटल रन स्कोर हुआ है वो है 11,723 रन्स। इनके पीछे जो क्रिकेटर्स हैं, मतलब जो इनसे आ, कम मैचेस जिन्होंने प्ले किए हैं उनमें है ड्वेन ब्रावो 543 मैचेस, उसके बाद है शोएब मलिक 472 मैचेस। लेकिन हमें सबसे ज़्यादा जिन्होंने मैचेस खेले उनके बारे में ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमारे जो 51 क्वेश्चंस हैं वो आज हमने कंप्लीट कर रहे हैं। 51 क्वेश्चंस में से हमें ये ध्यान रखना है कि हमारा क्या स्कोर रहा है, तो आप लोग वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसी के साथ हमारी video होती है यहाँ पे finish. Thank you so much for watching this video.